कोरोना वायरस के चिकित्सकीय परीक्षण में एक नया और सकारात्मक परिणाम सामने आया है। अमेरिका के शीर्ष महामारी विशेषज्ञ ने कोरोना वायरस के इलाज में रेमडेसिविर दवा को उपयोगी बताया है। कोरोना के जिन मरीजों को रेमडेसिविर दवा दी गई, उनमें काफ़ी तेज़ी से सुधार हुआ। कैलिफोर्निया स्थित दवा कंपनी गिलीड साइंसेज का कहना है कि यह दवा बेहतर परिणाम दे रही है और इससे काफ़ी उम्मीद जगी है। उनका कहना है कि यह दवा वाकई कारगर साबित हो रही है। भारतीय फिजिशियन समेत जांचकर्ताओं ने तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल में यह कामयाबी पाई है। भारतीय मूल के अरुण सुब्रमण्यम ने कहा कि इस दवा का 5 दिनों में ऐसा असर दिखा जो सामान्य इलाज में 10 दिन में दिखाई देता है। अमेरिका में भारतवंशी फिजिशियन समेत जांचकर्ताओं की टीम ने क्लिनिकल ट्रायल के तीसरे चरण में कोरोना वायरस संक्रमित रोगियों के उपचार में यह बड़ी सफलता पाई है। कैलिफोर्निया की फार्मा कंपनी गिलीड साइंस ने इबोला के लिए तैयार दवा रेमडेसिविर को कोरोना पीड़ितों पर असरकारी बताया है। यह 5 दिनों में ही ऐसा असर दिखाती है जो सामान्य उपचार में 10 दिनों में दिखाई देता है। रेमडेसिविर दवा को अभी तक वैश्विक स्तर पर भले ही कहीं लाइसेंस नहीं मिला है, लेकिन COVID-19 पीड़ितों पर इसका असर जादुई दिखा है। जांच टीम में शामिल क्लिनिकल प्रोफेसर सुब्रमण्यम का कहना है कि प्रारंभिक नतीजे उम्मीद जगाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि प्रारंभिक नतीजे बताते हैं कि 50% रोगियों का 5 दिन की खुराक के साथ उपचार किया गया, जिनमें से आधे से अधिक को अस्पताल से छुट्टी मिल चुकी है। यह बेहद उत्साहजनक है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि अभी अतिरिक्त डाटा की ज़रूरत है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सलाहकार डॉक्टर एंथनी फौसी ने कहा, आंकड़े बताते हैं कि इस दवा का रोगी के ठीक होने के समय में प्रभावी और सकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। उन्होंने कहा, रेमडेसिविर दवा का अमेरिका, यूरोप और एशिया के 68 स्थानों पर 1063 लोगों पर ट्रायल हो रहा है। पता चला है कि रेमडेसिविर दवा इस वायरस को रोक सकती है। गिलीड साइंसेज की माने तो रेमडेसिविर दवा कोरोना वायरस के खिलाफ इस तरह की जांच में खरी उतरने वाली पहली दवा होगी। इलाज का विकल्प मिलने पर महामारी से निपटने में काफ़ी हद तक सफलता पाई जा सकेगी। स्वास्थ्य अधिकारी अभी तक किसी तरह का टीका विकसित नहीं कर पाए हैं, कहीं पर भी इसका वैक्सीन नहीं बन पाया है। ऐसे में रेमडेसिविर दवा एक बड़ी उम्मीद की किरण के रूप में नज़र आ रही है। आपको बता दें, इससे पहले रेमडेसिविर दवा इबोला के ट्रायल के दौरान नाकाम हो चुकी है, लेकिन इबोला के लिए बनी यह दवा अब कोरोना को हराने में सफलता की एक किरण के रूप में दिखाई दे रही है। यही नहीं, WHO ने भी अपने एक सीमित अध्ययन के बाद कहा था कि वुहान में इस दवा का मरीजों पर सीमित असर पड़ा। हालांकि रेमडेसिविर दवा पर हुए इस ताज़ा शोध पर WHO के वरिष्ठ अधिकारी माइकल रेयान ने कोई भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया था। इसे कोरोना वायरस के खात्मे की संभावना के रूप में देखा जा रहा है। गौरतलब है कि चीन ने अमेरिका की बनाई हुई दवा रेमडेसिविर को 21 जनवरी को ही पेटेंट कराने के लिए आवेदन दिया था।
हालांकि उसे इस बात की जानकारी थी कि यह दवा कोरोना वायरस के इलाज में कारगर रही है। बता दें कि चीन ने वुहान में दिसंबर 2019 के अंत में कोरोना की पुष्टि की थी, जबकि दस्तावेज बताते हैं कि उसे पहले से ही पता था कि यह एक महामारी है।